भारत देश एक ऐसा देश है जो आश्चर्यों से भरा हुआ है। इस देश के हर राज्य के हर शहर के कोने-कोने में कोई ना कोई अद्भुत जगह मौजूद है। इसी क्रम में उत्तर प्रदेश राज्य का कानपुर शहर एक ऐसा शहर है जो अनेक ऐतिहासिक धरोहरों के कारण पूरे देश में प्रसिद्ध है। इस शहर में ऐतिहासिक धरोहरों के साथ ऐसे धार्मिक स्थल भी हैं जिनके बारे में न आपने सुना होगा न जाना होगा। इन्हीं ऐतिहासिक और धार्मिक धरोहरों का एक नमूना है Jagannath mandir. इसे गांव के लोग इन्हें ठाकुर जी बाबा के नाम से भी पुकारते हैं, जो अपनी खासियत के कारण प्रसिद्ध हैं। दोस्तों चलिए बताते हैं कानपुर के इस Jagannath mandir के रहस्य के बारे में, जो कि आज तक वैज्ञानिक भी नहीं सुलझा पाए। दोस्तों आज का यह वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक अवश्य करें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। और हाँ, इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, तभी आपको इस मंदिर के पूरे रहस्य के बारे में जानने को मिलेगा। और हाँ, वीडियो को बड़े ही ध्यान से देखिएगा। अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देखते देखते आ चुके हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जय जगन्नाथ लिखना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों आज का यह वीडियो शुरू करते हैं। इस मंदिर की खासियत यह है कि बारिश होने के सात दिन पहले ही इसके गर्भगृह की छत से पानी की बूंदें टपकने लगती हैं। सबसे बड़ा अजूबा यह है कि इससे टपकी हुई बूंदें भी बारिश की बूंदों के आकार में होती हैं, तो उस दिन से बूंदें टपकना बंद हो जाती हैं। तमाम सर्वेक्षणों के बाद भी इसकी साफ वजह पता नहीं कर पाए कि यह बूंदें कैसे टपकती हैं, वो भी बारिश होने के सात दिन पहले से ही क्यों। इस बात को कोई भी नहीं समझ पा रहा है। इस मंदिर में भगवान जगन्नाथ, सुभद्रा और बलराम की मूर्ति स्थापित है। यह मूर्तियां काले चिकने पत्थर की बनी हुई हैं। तस्वीर में दिखाए गए पत्थर से टपकता है पानी और मंदिर के बाहर से ली गई है यह तस्वीर। इतना ही नहीं, भगवान विष्णु के अब तक जितने अवतार हो चुके हैं और जो कि बाकी हैं, यानी कि दस अवतार भगवान जगन्नाथ जी के मूर्ति के चारों ओर मूर्ति के रूप में अंकित है। साथ ही विष्णु का आखिरी अवतार kalki भी अंकित है। इस मंदिर की दीवारें चौदह फुट मोटी हैं। इस मंदिर के अंदर गर्भगृह में चारों ओर खंभे भी हैं, जिसमें ऐतिहासिक तरीके से नक्काशी की गई है। मित्रों, इस मंदिर से जाने के लिए आपको छोटे द्वार से झुककर निकलना पड़ता है। फिर भगवान जगन्नाथ की करीब पंद्रह फीट ऊंची मूर्ति सुभद्रा और बलराम गर्भगृह के पीछे की दीवार से थोड़ा हटकर स्थापित है, जिसके पीछे से भक्तगण भगवान की परिक्रमा करते हैं और अपने मन में बोलते हैं, जिससे भगवान उनकी बात सुनकर उसे पूरा करे। दोस्तों, माना जाता है कि इस मंदिर में जो भी मनोकामना मांगो वो पूर्ण होती है। बस भगवान की पूजा अर्चना सच्चे मन से की गई हो। तमाम सर्वेक्षणों के बाद भी इसके निर्माण का सही समय पुरातात्विक वैज्ञानिक भी नहीं लगा सके हैं कि यह मंदिर कब और किसने बनवाया। दोस्तों, वैज्ञानिक बस इतना ही बता सकें कि मंदिर का अंतिम जीर्णोद्धार ग्यारहवीं सदी में हुआ था। इसके पहले कब और कितनी बार जीर्णोद्धार हुआ यह भी एक रहस्य बना हुआ है। यह मंदिर अब पुरातत्व विभाग के सर्वेक्षण में है। वही इस मंदिर को ठीक तरह से चारों तरफ का निर्माण करा रहे हैं।
इस गांव में रहने वाले बुजुर्ग लोग कहते हैं कि हमारे दादा परदादा भी इस बारे में पौराणिक कथा कहते हैं कि जब भगवान हनुमान ने सूर्य भगवान को निगला था तब यह मंदिर अपने आप बना था। साथ ही यह भी माना जाता है कि भगवान श्री राम इस मंदिर में आए थे। इस बात में कितनी सच्चाई है या नहीं कह सकते। इस मंदिर में रहने वाले पुजारी दिनेश शुक्ल और एक स्थानीय नागरिक प्रणय प्रताप सिंह ने बताया कि कई बार पुरातत्व विभाग और आईटीआई के वैज्ञानिक आए और जांच की, लेकिन वह लोग ना इस मंदिर का वास्तविक निर्माण का समय बता पाए, ना ही इस मंदिर के गर्भगृह से टपकने वाला बारिश के पानी का रहस्य बता सके। वैज्ञानिक इस मंदिर का आकार बौद्ध मठ जैसा बताते हैं, जिससे इसके अशोक के द्वारा बनवाया हुआ बताते हैं, लेकिन वहीं बाहर मोर के निशान और चक्र बने होने से चक्रवर्ती सम्राट हर्षवर्धन के समय में बने होने का अंदाजा लगाया जा सकता है, लेकिन इस बात का पुख्ता सबूत आज तक नहीं मिल सका है। इस मंदिर में बाहर की ओर बाएं तरफ एक शिव जी का मंदिर है, जिसमें एक मुख्य शिवलिंग और उसके दोनों ओर एक एक शिवलिंग स्थापित है। साथ ही शिव जी का वाहन नंदी भी विराजित है। इस मंदिर के अंदर तीनों दिशाओं में श्री गणेश भगवान, हनुमान और लक्ष्मी माता की मूर्ति स्थापित है। दोस्तों, जगन्नाथ मंदिर में उड़ीसा के जगन्नाथ जी की तरह ही रथ यात्रा निकाली जाती है, जिसमें एक रथ में भगवान बलराम को बैठाकर पूरे क्षेत्र में घुमाया जाता है। साथ ही शाम को बड़ी ही धूमधाम से आरती के साथ दोबारा भगवान को उनकी जगह पर स्थापित कर दिया जाता है। इस अवसर पर क्षेत्र के लोग बहुत ही उत्साहित होकर भगवान की मूर्ति की रथ यात्रा निकालते हैं। साथ ही हर घर में लोग उनकी पूजा करते हैं और चने की दाल, लाई और फल से भोग लगाते हैं। इस मंदिर में जन्माष्टमी के दिन भगवान कृष्ण का जन्मोत्सव बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस अवसर पर पूरे मंदिर को सजाया जाता है। अर्धरात्रि के समय में शंख और घंटे की गूंज के साथ कृष्ण जन्म किया जाता है और छप्पन प्रकार के व्यंजनों का भोग लगाया जाता है। इस अवसर में सात दिन तक यानी कि भगवान कृष्ण की छठी तक मेला का आयोजन किया जाता है और छठी के दिन भगवान श्री कृष्ण की छठी भरी जाती है और प्रसाद के रूप में खीर, कढ़ी और चावल दिया जाता है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज का यह वीडियो आपको पसंद आया। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। और इस मंदिर के बारे में आपकी क्या राय है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।